दोस्तों, IPL 2023 में रोज एक से बढ़कर एक रोमांचक मुकाबले देखने को मिल रहे हैं और हर मुकाबले के बाद IPL 2023 के पॉइंट टेबल में भी बदलाव देखने को मिल रहा है। और ऐसा एक रोमांचक मुकाबला आज राजस्थान रॉयल्स और पंजाब किंग्स के बीच दुनिया के सबसे खूबसूरत स्टेडियम धर्मशाला में खेला गया। दोस्तों, इस मुकाबले में राजस्थान ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला लिया और पहले बल्लेबाजी करते हुए पंजाब ने बीस ओवर में पांच विकेट के नुकसान पर एक सौ सतासी रन बनाए और जवाब में राजस्थान ने शानदार बल्लेबाजी की और बीस ओवर में छह विकेट के नुकसान पर एक सौ नवासी रन बनाए और चार विकेट से मुकाबला जीत लिया। दोस्तों, राजस्थान की जीत के बाद पॉइंट टेबल में बहुत बड़े बदलाव देखने को मिले हैं। आपको बता दें कि इस मुकाबले को जीतने के बाद राजस्थान को बहुत बड़ी खुशखबरी मिली है। वहीं मुंबई इंडियन और कोलकाता नाइट राइडर को बहुत तगड़ा झटका लगा है। और इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि राजस्थान की जीत के बाद कौन सी टीमों को खुशखबरी मिली है और किस टीम को बड़ा झटका लगा है। इस वीडियो में आपको पॉइंट टेबल के बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। लेकिन उससे पहले अगर आप भी संजू सैमसन को एक बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आपका ज्यादा समय न लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पॉइंट टेबल में सबसे निचले पायदान की बात करें तो नंबर 10 पर सनराइजर हैदराबाद का नाम आता है। हैदराबाद ने अब तक IPL 2023 में 13 मुकाबले खेले हैं, जिनमें से चार में जीत मिली है और नौ में हार का सामना करना पड़ा है। इसी के साथ हैदराबाद के आठ पॉइंट हो गए हैं और माइनस जीरो पॉइंट पाँच पाँच आठ का नेट रन रेट है। इसी के साथ हैदराबाद की टीम IPL 2023 की प्लेऑफ की रेस से पूरी तरह से बाहर हो चुकी है। दोस्तों, नंबर नौ पर दिल्ली कैपिटल का नाम आता है। दिल्ली कैपिटल ने IPL 2023 में अब तक कुल तेरह मुकाबले खेले हैं, जिनमें से पांच में जीत मिली और आठ मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। इसी के साथ दिल्ली कैपिटल के दस पॉइंट हो गए हैं और माइनस जीरो पॉइंट पाँच सात दो का नेट रन रेट है। और हैदराबाद के बाद अब दिल्ली कैपिटल भी IPL 2023 में प्लेऑफ की रेस से बाहर हो चुकी है। दोस्तों, आठवें नंबर पर पंजाब किंग्स का नाम आता है। राजस्थान के खिलाफ मुकाबला हारने के बाद पंजाब को तगड़ा झटका लगा है। शिखर धवन की कप्तानी वाली पंजाब किंग्स ने अब तक चौदह मुकाबले खेले हैं, जिनमें से छह में जीत मिली और आठ में हार का सामना करना पड़ा है। इसी के साथ पंजाब के बारह पॉइंट हो गए और माइनस जीरो पॉइंट तीन जीरो चार का नेट रन रेट है। दोस्तों, दिल्ली और हैदराबाद के बाद अब पंजाब की टीम भी प्लेऑफ की रेस से बाहर हो चुकी है। दोस्तों, सातवें नंबर पर कोलकाता नाइट राइडर का नाम आता है। कोलकाता ने अब तक कुल तेरह मुकाबले खेले हैं, जिनमें से छह मुकाबलों में जीत मिली और सात मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है। आपको बता दें कि कोलकाता के बारह पॉइंट हो गए और माइनस जीरो पॉइंट दो पाँच छह का नेट रन रेट है। केकेआर को प्लेऑफ में पहुंचने के लिए अपना आखिरी मुकाबला जीतना होगा और अपने नेट रन रेट को भी सुधारना होगा, साथ ही दूसरी टीमों पर भी निर्भर रहना होगा। दोस्तों, नंबर छह पर मुंबई इंडियन का नाम आता है। राजस्थान की जीत के बाद मुंबई इंडियन को तगड़ा झटका लगा है और मुंबई की टीम पॉइंट टेबल में एक पायदान नीचे यानी कि नंबर छह पर खिसक गई है। मुंबई इंडियन ने अब तक कुल तेरह मुकाबले खेले हैं, जिनमें से सात में जीत मिली और छह में हार का सामना करना पड़ा है। इसी के साथ मुंबई के चौदह पॉइंट हो गए हैं और नेट रन रेट की बात करें तो मुंबई इंडियन का net run rate minus zero point एक दो आठ है। दोस्तों, मुंबई को प्लेऑफ में पहुंचने के लिए अपना आखिरी मुकाबला जीतना होगा और अपने नेट रन रेट को भी बहुत ज्यादा सुधारना होगा, साथ ही दूसरी टीमों पर भी निर्भर रहना होगा। अगर ऊपर की टीमें अपना मुकाबला हारती हैं तो मुंबई की टीम प्लेऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी।
दोस्तों, पंजाब के खिलाफ जीत के बाद राजस्थान को बड़ी खुशखबरी मिली है। राजस्थान की टीम अब पॉइंट टेबल में पांचवें नंबर पर पहुंच गई है। राजस्थान ने अब तक कुल चौदह मुकाबले खेले हैं, जिनमें से सात में जीत मिली और सात में हार का सामना करना पड़ा है। आपको बता दें कि इसी के साथ राजस्थान के चौदह पॉइंट हो गए और नेट रन रेट जीरो पॉइंट एक चार आठ है। दोस्तों, राजस्थान को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए ऊपर की टीमों पर निर्भर रहना होगा। अगर ऊपर की टीमें अपना मुकाबला हारती हैं तो राजस्थान की टीम प्लेऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। दोस्तों, नंबर चार पर आरसीबी का नाम आता है। रॉयल चैलेंजर बेंगलोर ने अब तक कुल तेरह मुकाबले खेले हैं, जिनमें से सात में जीत मिली है जबकि छह में हार का सामना करना पड़ा है। इसी के साथ बेंगलोर के चौदह पॉइंट हो गए और नेट रन रेट जीरो पॉइंट एक आठ जीरो है। बेंगलोर को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए बाकी बचा एक मुकाबला जीतना होगा। अगर बेंगलोर की टीम अपना आखिरी मुकाबला जीतती है तो उसके सोलह पॉइंट हो जाएंगे और बेंगलोर की टीम सीधा प्लेऑफ में क्वालिफाई कर जाएगी। दोस्तों, नंबर तीन पर लखनऊ सुपर ज्वाइंट का नाम आता है। लखनऊ ने अब तक कुल तेरह मुकाबले खेले हैं, जिनमें से सात में जीत मिली और पांच में हार का सामना करना पड़ा। इसी के साथ लखनऊ के पंद्रह पॉइंट हो गए और नेट रन रेट जीरो पॉइंट तीन जीरो चार है। लखनऊ को प्लेऑफ में पहुंचने के लिए अपना आखिरी मुकाबला हर हाल में जीतना होगा। अगर लखनऊ की टीम यह मुकाबला हारती है तो प्लेऑफ की रेस से बाहर हो जाएगी। दोस्तों, नंबर दो पर महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी वाली चेन्नई सुपर किंग का नाम आता है। चेन्नई सुपर किंग ने IPL 2023 में अब तक कुल तेरह मुकाबले खेले हैं, जिनमें से सात में जीत मिली और पांच में हार का सामना करना पड़ा है। बता दें कि चेन्नई सुपर किंग के कुल पंद्रह पॉइंट हो गए और नेट रन रेट जीरो पॉइंट तीन आठ एक है। चेन्नई को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए एक मुकाबला और जीतना होगा। दोस्तों, नंबर एक की बात करें तो नंबर एक पर हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली गुजरात टाइटन का नाम आता है। आपको बता दें कि गुजरात की टीम ने अब तक कुल तेरह मुकाबले खेले हैं, जिनमें से नौ में जीत मिली है और चार में हार का सामना करना पड़ा है। इसी के साथ गुजरात के अट्ठारह पॉइंट हो गए और नेट रन रेट की बात करें तो जीरो पॉइंट आठ तीन पाँच का काफी शानदार नेट रन रेट है। दोस्तों, गुजरात प्लेऑफ में पहुंचने वाली पहली टीम बन चुकी है, लेकिन बाकी की तीन टीमें कौन सी प्लेऑफ में पहुंचेंगी कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि क्रिकेट से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।